नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ayurveda Arogya Aushadhi चैनल के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, आयुर्वेद के महान ग्रंथ अष्टांग हृदय में शहद के औषधीय गुणों को इस श्लोक द्वारा बताया गया है। दोस्तों, आयुर्वेद में शहद को मधु कहा जाता है, जिसमें ये सब गुण होते हैं, जैसे कि रुक्षणा या कफ आदि को सुखाने वाला, रोपणा या अल्सर आदि को ठीक करने वाला, वाजीकरणा या कामेच्छा को बढ़ाने वाला, कफ निस्सारका या कफ से निजात दिलाने वाला और योगवाही अर्थात वो पदार्थ जो हमारी बॉडी के डीपेस्ट टिश्यूज तक पहुंचता है। दोस्तों, शहद में वो शक्ति होती है कि वो किसी अन्य दवाई को भी हमारे टिश्यूज के डीपर लेवल्स तक ले जा सकती है और जिससे उस दवाई की इफेक्टिवनेस बढ़ती है, लेकिन ऐसा करते वक्त शहद के अपने औषधीय गुणों में कोई बदलाव नहीं आता है। दोस्तों, शहद वात को बढ़ाता है, लेकिन पित्त और कफ दोनों को ही संतुलित करता है। शहद कफ और रक्त का शुद्धिकरण या डिटॉक्स करता है। ये हमारे शरीर को अंदर और बाहर दोनों रूप से शुद्ध करके उसे रोग मुक्त बनाता है। शहद खाने से हमारा शरीर हाइड्रेट होता है, हमारी Immunity स्टिमुलेट होती है और रक्त शुद्ध होने से ये हमारी त्वचा को भी लाभ पहुंचाता है। इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से आंखों के रोगों, खांसी, प्यास, कफ, हिचकी, उल्टी में खून आना, कुष्ठ रोग, डायबिटीज, मोटापा, पेट में कीड़े, उल्टी, अस्थमा, दस्त और घावों के उपचार के लिए किया जाता है। शहद का आयुर्वेद में एक नेचुरल प्रिजर्वेटिव और स्वीटनर के रूप में भी उपयोग किया जाता है। आयुर्वेद के अनुसार शहद या मधु बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, नवीन मधु या ताज़ा या हाल ही में एकत्रित किया गया शहद और पुराना मधु या शहद जो कि एक वर्ष से अधिक आयु का हो। आयुर्वेद के महान आचार्य सुश्रुत के अनुसार इन दो प्रकार के शहद के गुण या क्वालिटीज और कर्म या एक्शंस अलग अलग होते हैं। नवीन मधु में बृहनकारी गुण होते हैं जो शरीर का पोषण करता है और एक रेचक या लैक्सेटिव भी होता है, जबकि पुराना मधु एक एंटी डायूरेटिक होता है और जो शरीर के अंदर एक लेखन या खुरचने का काम करता है। मतलब ये है कि ये फैट को कम करता है और दूषित या असंतुलित दोष के असंतुलन को समाप्त करता है। आयुर्वेदिकली शहद को कभी भी गर्म नहीं करना चाहिए और हमें हमेशा नॉर्मल टेम्परेचर वाले शहद का ही उपयोग करना चाहिए। दोस्तों, चलिए अब देखते हैं कि शहद का उपयोग हम किन किन आयुर्वेदिक घरेलू उपचारों में कर सकते हैं। पहला, श्वास संबंधी रोगों के लिए। दोस्तों, आप हर सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ शहद का सेवन करें। चेस्ट कंजेशन, कफ, सर्दी, खांसी और गले में खराश आदि को दूर करने के लिए आप दो चम्मच शहद में दो चम्मच अदरक का रस मिलाकर लें। ये गाढ़े से गाढ़े बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। ज्यादा सर्दी जुकाम होने पर तीन दिनों के लिए रोजाना एक चौथाई चम्मच दालचीनी पाउडर के साथ एक चम्मच शहद लें, जिससे साइनसेस साफ होते हैं। गाढ़े बलगम वाली खांसी और सूखी खांसी के लिए एक चम्मच शहद में एक चुटकी काली मिर्च मिलाकर हर खाने के बाद दिन में दो से तीन बार लें। अस्थमा के अटैक को रोकने और इसे ठीक करने के लिए आप अदरक का रस, काली मिर्च पाउडर और शहद से बना मिश्रण दिन में तीन से चार बार ले सकते हैं। दूसरा, Immunity को बढ़ाता है। दोस्तों, शहद के साथ दालचीनी पाउडर का रोज सेवन करने से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और जो हमारे शरीर को बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन से भी बचाता है। तीसरा, आंखों की रोशनी और कंजंक्टिवाइटिस के लिए। दोस्तों, आंखों की रोशनी में सुधार करने के लिए रोज गाजर के जूस के साथ दो चम्मच शहद मिलाकर नाश्ते से एक घंटा पहले इसका सेवन करें।
कंजंक्टिवाइटिस होने पर आधा कप गुनगुने साफ या फिल्टर के पानी में एक चौथाई चम्मच शहद और एक चुटकी सेंधा नमक मिलाकर ठंडा होने पर इस पानी से अपनी आंखों को धोएं। चौथा, हार्ट Health के लिए। दोस्तों, हर सुबह और शाम दो चम्मच शहद के साथ एक चम्मच लहसुन का रस लेने से हाई बीपी को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। शहद हृदय के लिए एक उत्कृष्ट हार्ट टॉनिक होता है क्योंकि ये हमारे हार्ट मसल्स को मजबूत बनाकर उसकी फंक्शनिंग को बढ़ाता है। हर रोज नींबू के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर लेना आर्टीरियोस्क्लेरोसिस को दूर करने का एक बहुत ही पॉपुलर आयुर्वेदिक उपचार है। पांचवा, अपच, पेप्टिक अल्सर और पित्ताशय की पथरी के लिए। अपच के लिए आप एक भाग त्रिकटु, दो भाग चित्रक और एक भाग कुटकी को एक साथ मिलाएं और फिर इस मिश्रण का एक चौथाई चम्मच हर भोजन से पहले शहद और ताजे अदरक के साथ लें। पेप्टिक अल्सर की समस्या के लिए दोपहर और रात के खाने के बाद एक चम्मच शहद और एक चुटकी इलायची के साथ थोड़ा गर्म या गुनगुना दूध पिएं। पित्ताशय की पथरी के लिए आप चार भाग मुस्ता, तीन भाग त्रिकटु और छह भाग गुड़ुची या गिलोय को एक साथ मिलाएं और फिर इस मिश्रण के एक चौथाई चम्मच को शहद के साथ मिलाएं और दर्द को कम करने के लिए हर रोज इसे दो से तीन बार लें। छठा, वजन घटाने के लिए। दोस्तों, वजन कम करने के लिए आप हर रोज गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पी सकते हैं या फिर आप नींबू का रस और एक चुटकी दालचीनी पाउडर के साथ शहद का सेवन भी कर सकते हैं। सातवां, अनीमिया या खून की कमी होने पर। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार आरबीसी या रेड ब्लड सेल्स में हीमोग्लोबिन के सही संतुलन को बनाए रखने के लिए भी शहद का उपयोग करना चाहिए। आठवां, मुंह के छाले, अत्यधिक प्यास लगना और हिचकी के लिए। दोस्तों, शहद और पानी से गरारे करना हमें मसूड़ों की सूजन या जिंजिवाइटिस से बचाता है। अगर पॉसिबल हो तो गंडूश या आयुर्वेदिक ऑयल पुलिंग शहद के साथ करें। हिचकी आने पर भी धीरे धीरे थोड़ा शहद चाटने से आराम मिलता है। नौवां, त्वचा के लिए। दोस्तों, खूबसूरत त्वचा पाने के लिए आप एक से दो चम्मच कच्चे शहद या रॉ Honey को एक फेस मास्क की तरह अपने चेहरे पर लगाएं। इसे 20 मिनट तक लगा रहने दें, फिर गुनगुने पानी से धोकर एक नरम तौलिए से हल्के हाथों से पोंछ कर सुखा लें। अगर आप पित्त बॉडी टाइप के हैं तो आप इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जेल भी मिला सकते हैं। जलने पर चोट वाले स्थान पर घी और शहद का लेप लगाकर इसे एक नॉन स्टिकी या सूखे और स्टेराइल पट्टी से पट्टी कर लें। कटने और छिलने पर भी इन्फेक्शन को होने से रोकने के लिए आप चोट वाले स्थान पर शहद लगा सकते हैं। इसके लिए आप नीम के पत्तों को पीसकर उसमें शहद, हल्दी पाउडर और शुद्ध घी मिलाकर लगा सकते हैं। ये घाव के दर्द को कम करके उससे रक्त स्राव को रोकता है, जिससे वो जल्दी ठीक हो जाता है। दसवां, बालों के स्वास्थ्य के लिए। दोस्तों, आप घर पर ही बड़ी ही आसानी से एक हेयर मास्क बना सकते हैं। इसके लिए आप बराबर मात्रा में नारियल तेल और शहद को मिलाकर अपने बालों पर लगा सकते हैं। आप चाहें तो इसमें भृंगराज तेल या हर्बल पाउडर भी मिला सकते हैं। इसे अपने बालों पर लगाने के बाद आधे से एक घंटे के लिए अपने बालों में लगा रहने दें और फिर किसी भी माइल्ड नेचुरल शैम्पू से अपने बालों को धो लें। ये ड्राई स्कैल्प की समस्या से भी निजात दिलाता है। शहद और सावधानियां। दोस्तों, आयुर्वेद के महान आचार्य चरक के अनुसार शहद का अनुचित सेवन हमारे शरीर में अमा या टॉक्सिन्स का कारण बनता है, जो कि कई बीमारियों को जन्म देता है। इसीलिए आप कभी भी शहद को उसके विरुद्ध आहार या ऑपोजिट फूड कॉम्बिनेशंस के साथ ना लें और शहद को कभी भी गर्म ना करें। शहद को कभी भी उबले गर्म पानी के साथ ना लें, लेकिन आप इसे गुनगुने पानी में मिलाकर ले सकते हैं।
शहद को कभी भी गर्म और मसालेदार खाद्य पदार्थों, विस्की, रम और सरसों आदि के साथ ना लें, क्योंकि ऐसा करने से इसके जहरीले गुण बढ़ जाते हैं और जो हमारे त्रिदोषों में असंतुलन का कारण बनता है। दोस्तों, आयुर्वेद ये भी सलाह देता है कि आप शहद को कभी भी इन सब के साथ समान मात्रा में ना मिलाएं, जैसे कि घी, मीट, तिल का तेल या कोई और फैट। दोस्तों, आशा है कि आज के इस वीडियो के जरिए आपको इस औषधीय गुण वाले शहद के बारे में कई इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने को मिले होंगे और अब आप इस शहद को अपने जीवन में जरूर शामिल करने की कोशिश करेंगे। ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोस देखते रहने के लिए इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Ayurveda Arogya Aushadhi को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज इसे Subscribe भी जरूर करें। Ayurveda Arogya Aushadhi चैनल से जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद।